दोस्तों, अगर आप कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल का यूज करते हैं और अगर आप अपने कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल पे बैंकिंग साइट ओपन करते हैं और कुछ भी प्राइवेट एक्टिविटी करते हैं जो कि आप चाहते हैं कि आपके कंप्यूटर या लैपटॉप पे उसकी हिस्ट्री ना बने, तो यह वीडियो आपके लिए है। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कुछ सिक्योरिटी फीचर्स के बारे में जिसकी हेल्प से आपकी जो भी प्राइवेट एक्टिविटीज़ हैं उसका कुछ भी लॉग अपने कंप्यूटर पे नहीं बनेगा। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं इस ट्रिक्स के बारे में तो इस वीडियो क्लास तक जरूर देखें। सो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर प्रतीक सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Bettertricks. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, अब हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर और अब हम यहाँ पे देखेंगे कि किस तरीके से हमें Browsing करनी चाहिए अपने कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल पे। और अगर हम अपनी पर्सनल कुछ वेबसाइट्स ओपन कर रहे हैं, लाइक that अगर हम बैंकिंग की साइट ओपन कर रहे हैं या अपनी कोई दूसरी सिक्योर साइट ओपन कर रहे हैं, तो हमें किन किन बातों का ध्यान रखना होता है, या फिर अगर हम कोई ट्रांजैक्शन कर रहे हैं तो हम किस प्रकार से ट्रांजैक्शन करें जो कि बहुत ही सिक्योर वे में हो। तो दोस्तों, उसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा स्टेप बाय स्टेप। फर्स्टली हमें याद ये रखना है कि अगर हो सके तो हमें अपने कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल पे internet explorer ब्राउज़र का ही यूज़ करना चाहिए। अगर आप मोबाइल का यूज़ कर रहे हैं और बैंकिंग साइट अगर आपको ओपन करना है तो आप फिर डिफरेंट बैंक के जो भी उनकी एप्लीकेशन होती है, उनकी सिक्योर एप्लीकेशन होती है, आप उनके थ्रू ही ट्रांजैक्शन करें या उनका यूज़ करें। लेकिन अगर आप कंप्यूटर या लैपटॉप के थ्रू कर रहे हैं तो आप कोशिश करें कि आप कोई भी गवर्नमेंट साइट या कोई भी सिक्योर साइट ओपन करें तो आप internet explorer पे ओपन करें या फिर हो सके तो Microsoft edge पे ओपन करें। आप देख सकते हैं कि ये internet explorer है, ये आइकन, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Microsoft edge है जो कि विंडोज़ 10 के साथ इनबिल्ट रहता है। विंडोज़ 10 के साथ आपको दोनों ब्राउज़र मिल जाएंगे, तो आपको प्राइमरी में यही दो ब्राउज़र रखने हैं। अब अगर आप इन दोनों ब्राउज़र का यूज़ नहीं कर पा रहे हैं या आपने कभी भी इन पे वर्क नहीं किया है, हालांकि मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से इनका यूज़ करना है, लेकिन फिर भी अगर आप नहीं कर पाते हैं फिर उसके बाद आप google chrome पे जाएं। तो दोस्तों आइए देख लेते हैं सबसे पहले internet explorer के बारे में कि हमें किस तरीके से Browsing करनी चाहिए। तो दोस्तों ये सिंपली Browsing जो भी हम करते हैं, लाइक that अगर हमने कोई भी वेबसाइट ओपन की, यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ। मान लीजिए हमने अपने बैंक ICICI bank की साइट ओपन की, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने ICICI bank की साइट ओपन की, तो ये नॉर्मल Browsing हो गई। आप जो भी इसमें एक्सेस करना चाहते हैं इन सब की हिस्ट्री आपके ब्राउज़र पे बनेगी। तो इसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि हर ब्राउज़र पे एक बहुत ही अच्छा फीचर होता है जिसको कहते हैं private browsing. तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, भले ही आप internet explorer या Microsoft edge browser का ही यूज़ कर रहे हैं, फिर भी आपको private browsing का यूज़ करना चाहिए। तो private browsing का ऑप्शन कहाँ से आएगा, तो इसके लिए मैं आपको ऑप्शन भी बता देता हूँ और साथ में शॉर्टकट भी बता दूंगा। तो दोस्तों इसके लिए आपको अगर आप internet explorer यूज़ कर रहे हैं तो आपको राइट हैंड साइड में एक सेटिंग यानी गियर का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं सेफ्टी का ऑप्शन है।
इसके अंदर बहुत सारी आपको सेफ्टी ऑप्शंस मिल जाएंगे। इनमें आप देख सकते हैं कि सेकंड नंबर पे है private browsing. तो सबसे पहले हम private browsing का यूज कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको और भी फीचर्स बता देता हूं। तो अगर आप यहाँ पे private browsing का यूज करते हैं और साथ ही इसमें आपको शॉर्टकट भी दिया हुआ है, अगर आप कंट्रोल शिफ्ट और पी क्लिक करते हैं अपने कीबोर्ड का, तब भी private browsing ओपन हो जाएगा। तो हम चलते हैं private browsing पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये private browsing लिखा हुआ है। अब हमें कोई भी वेबसाइट अगर ओपन करना है तो हम private browsing पे ही हमें करनी चाहिए। अब अगर यहाँ पे हम आईसीआईसीआई बैंक या कोई दूसरी भी साइट हम ओपन कर रहे हैं और अगर हम वहाँ पे कुछ भी यूज़ कर रहे हैं private browsing के अंदर, तो इसका कुछ भी हिस्ट्री ब्राउज़र पे सेव नहीं रहेगा। ब्राउज़र ऑटोमेटिकली इसको डिलीट कर देगा जैसे ही हम इस विंडो को बंद करेंगे यानी क्लोज करेंगे। Like that cookies history, temporary file सबको ये डिलीट कर देगा ऑटोमेटिकली। तो दोस्तों सबसे पहली बात यही याद रखना है कि आपको private browsing पे ही सारी चीज़ें एक्सेस करनी चाहिए, भले ही आप अपने कंप्यूटर पे ही लॉगिन कर रहे हैं। और अगर आप किसी दूसरे के कंप्यूटर में या साइबर कैफ़े में आप यूज कर रहे हैं तब तो आपको मस्ट हो जाता है कि आप private browsing का यूज करें। उसके बाद मैं आपको यहाँ पे कुछ और ऑप्शन बता देता हूँ internet explorer के। यहाँ पे आपको जाना है, उसके बाद यहाँ पे कुछ सेफ्टी ऑप्शन बता देता हूँ। यहाँ से आप Browsing हिस्ट्री डिलीट कर सकते हैं, ट्रैकिंग प्रोटेक्शन आप लगा सकते हैं कि कोई भी ट्रैक न कर पाए, ठीक है। यहाँ पे आप डू नॉट ट्रैक रिक्वेस्ट भी रेज कर सकते हैं, फिल्टरिंग लगा सकते हैं, वेब पेज प्राइवेसी रिपोर्ट भी चेक कर सकते हैं, इस वेबसाइट को भी चेक कर सकते हैं, किसी भी वेबसाइट को आप चेक कर सकते हैं इसके अंदर, उसकी सिक्योरिटी फीचर को चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आप डिफेंडर स्क्रीन, स्मार्ट स्क्रीन भी ऑन कर सकते हैं। और उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ये Microsoft edge का भी ऑप्शन इसके अंदर ही दिया हुआ है। यहाँ पे ऐड साइट टू ऐप भी दिया हुआ है। मैनेज एडॉन्स, एडॉन्स दोस्तों वो होते हैं जो भी Browsing में सपोर्ट करते हैं, उनको कहते हैं एडॉन्स। तो बहुत सारे एडॉन्स हो सकते हैं किसी भी कंप्यूटर में। दोस्तों उसके बाद आपको इंटरनेट ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी वेबसाइट सेट कर सकते हैं। जैसे ही आप internet explorer को ऑन करेंगे, आप जो चाहते हैं कि जो भी वेबसाइट यहाँ पे सबसे पहले ओपन हो उसकी सेटिंग यहाँ से आप कर सकते हैं। अब हम चलते हैं सबसे पहले सिक्योरिटी पे। तो दोस्तों यहाँ पे आपको चार सिक्योरिटी ऑप्शन मिल जाएंगे। अगर आप इंटरनेट के सिक्योरिटी देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से, अभी ये मीडियम हाई है तो आप चाहें तो इसको हाई कर सकते हैं, ठीक है। हाई में आप देख सकते हैं कि क्या-क्या हमें ऑप्शन मिलेंगे, क्या-क्या सिक्योरिटी फीचर्स मिलने वाले हैं। आप कस्टम लेवल भी सेट कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ पे कस्टम लेवल भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको सबसे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा कि लॉग ऑन। कोई भी वेबसाइट अगर आप लॉग ऑन करते हैं तो यहाँ पे आप चाहते हैं तो ऑटोमेटिकली लॉग ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे अगर आप सिक्योरिटी फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको फोर्थ नंबर सेलेक्ट करना चाहिए, prompt for user name and password. हर बार ये यूजर नेम पासवर्ड और मांगेगा। उसके बाद आपको यहाँ पे ओके कर देना है।
ठीक है दोस्तों, उसके बाद येस कर देना है तो ये सिक्योरिटी जोन जो है कस्टम हो जाएगी, जो भी हाई लेवल की हो जाएगी। उसके बाद अगर आप लोकल इंटरनेट की बात करते हैं तो यहाँ पे भी आप मीडियम हाई कर सकते हैं। ये भी किसी कंपनी के नेटवर्क पे अगर आपका कंप्यूटर है तब भी ये फीचर भी आपके काम आएगा। यहाँ पर ट्रस्टेड साइट, तो यहाँ पे अभी हमने मीडियम करके रखा हुआ है, अगर हम हाई कर देते हैं तो जो सबसे ट्रस्टेड साइट रहेंगे वही आपके कंप्यूटर में ऑन होंगे। अगर आप यहाँ पे मीडियम हाई करते हैं तब भी ठीक रहेगा, वैसे मीडियम हाई सबसे बेस्ट है। यहाँ पे भी कस्टम लेवल है, कस्टम लेवल आप अपने अपने हिसाब से भी यहाँ पे सेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे रिस्ट्रिक्टेड साइट, तो ये हाई है। हाई मतलब ये रिस्ट्रिक्टेड साइट्स अगर हमने किया हुआ है तो हाई किया हुआ है, मतलब जितने भी रिस्ट्रिक्टेड साइट हैं वो आपके कंप्यूटर में नहीं ओपन होंगी। उसके बाद आपको अप्लाई कर देना है, ओके कर देना है, ठीक है। अब उसके बाद हम अभी ओके नहीं करेंगे, उसके बाद अभी हम प्राइवेसी मोड पे भी जाते हैं, चेक कर लेते हैं बहुत सारी चीज़ें। यहाँ पे आप देख सकते हैं टर्न ऑन पॉपअप ब्लॉकर भी हमने ऑन करके रखा हुआ है, ये हेल्प करेगा आपकी सिक्योरिटी के लिए। उसके बाद कंटेंट है, कनेक्शन है, है ना। यहाँ कनेक्शन में वीपीएन वगैरह आप ऐड कर सकते हैं, लैन सेटिंग कर सकते हैं, यहाँ पे प्रोग्राम्स हैं और यहाँ पे एडवांस का ऑप्शन है। दोस्तों कई बार क्या होता है, हमारे Browsing की सेटिंग कुछ डिस्टर्ब हो जाती है या किसी वजह से वो चेंज हो जाती है, तो हमें या तो बाय डिफ़ॉल्ट अगर करना है तो हमें रिस्टोर एडवांस सेटिंग कर लेना है, इस पर क्लिक करोगे तो रिस्टोर हो जाएगी। अगर आपको रीसेट करना है कि फिर से ये बाय डिफ़ॉल्ट हो जाए तो हमें रीसेट ब्राउज़र पे यहाँ पे रीसेट पे क्लिक कर देना है, उसके बाद ओके कर देना है और उसके बाद ओके कर देना है, तो ये रीसेट हो जाएगा सेटिंग। तो दोस्तों ये बात हो गई internet explorer की। अब हम चलते हैं Microsoft edge की तरफ। अब दोस्तों अब हम आ चुके हैं Microsoft edge के अंदर। दोस्तों ये भी माइक्रोसॉफ्ट का इनबिल्ट ब्राउज़र है जो कि बहुत सिक्योर माना जाता है, तो इसमें भी private browsing का ऑप्शन रहेगा। इसमें भी आपको वही चीज़ें फॉलो करनी है। यहाँ पे आप राइट हैंड पे जाएंगे, उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यू इन प्राइवेट विंडो, ये इसका भी शॉर्टकट सेम है, कंट्रोल शिफ्ट प्लस पी। तो आप अगर आप कंट्रोल शिफ्ट पी करते हैं तब भी ये ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप क्लिक करोगे तब भी प्राइवेट मोड ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये प्राइवेट मोड पे हम हैं। अब यहाँ पे कोई भी अगर हमें वेबसाइट ओपन करनी है तो आप यहाँ से कर सकते हो, जैसे ICICI bank का करना है तो हमने यहाँ पे सर्च किया। तो दोस्तों इस तरीके से आप इसके अंदर भी private browsing का ऑप्शन ले सकते हैं। private browsing आप सबके लिए बहुत ही ज़रूरी है। private browsing से ही आपको सारे ट्रांजेक्शन और सारी सिक्योर्ड साइट ओपन करनी है। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ एक और बताने वाला हूँ। अगर आप कोई भी बैंकिंग साइट ओपन करते हैं या ट्रांजेक्शन करते हैं अपने कंप्यूटर से, तो अगर आप उस चीज़ का पासवर्ड, किसी भी चीज़ का अगर आप पासवर्ड यहाँ पे टाइप करते हो तो आपको नॉर्मल कीबोर्ड से नहीं करना है। आपका खुद का कंप्यूटर या लैपटॉप है तो आप चाहो तो कर सकते हो कीबोर्ड का यूज, लेकिन अगर आप किसी दूसरे कंप्यूटर या कहीं साइबर कैफ़े से अगर आप किसी भी बैंकिंग साइट को ओपन कर रहे हो तो आपको नॉर्मल कीबोर्ड से पासवर्ड टाइप नहीं करना है। उसके लिए एक फीचर दिया हुआ है विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम ने, on keyboard, on screen keyboard का ऑप्शन है। यहाँ पे आप देख सकते हो ऑन स्क्रीन कीबोर्ड आपको सर्च कर लेना है। ये आपको सभी विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में मिल जाएगा, चाहे वो विंडोज़ सेवन हो, एट हो या टेन हो। उसके बाद आपको यहाँ से ओपन करना है और उसके बाद अगर आप आईडी पासवर्ड डाल रहे हो अपने बैंकिंग का या ऑनलाइन बैंकिंग का, तो आपको इसी के थ्रू ही पासवर्ड डालना है। ये किस तरीके से वर्क करेगा इसमें मैं आपको नोटपैड पे बता देता हूँ कि किस तरीके से ये वर्क करेगा। अब मान लीजिए इस नोटपैड पे हमें कुछ टाइप करना है, यहाँ पे हमें कुछ टाइप करना है वन टू थ्री, तो हमको सिंपली ऐसे क्लिक, इस पर हम कर्सर से क्लिक करते जाएंगे, ये सिंपली टाइप होता जाएगा। तो इसी तरीके से आप अपना आईडी पासवर्ड भी डाल सकते हो ऑन स्क्रीन कीबोर्ड के थ्रू। दोस्तों ये भी ब्राउज़र काफ़ी अच्छा है। उसके बाद अब हम चलते हैं क्रोम की तरफ, google chrome, उस पर कैसे हमें करना है private browsing का यूज और किस तरीके से हमें सेटिंग देखनी है, वो चीज़ें हमें यहाँ पे ध्यान देना है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अब हम google chrome के अंदर पहुँच चुके हैं। तो इस पर कैसे private browsing का ऑप्शन यूज करना है, यहाँ पे आप, अगर आप राइट हैंड साइड पे जाओगे तो यहाँ पे आपको थ्री डॉट्स ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे आपको थर्ड नंबर पे ऑप्शन मिलेगा न्यू इनकॉग्निटो विंडो। ये भी private browsing ही है, लेकिन इसका यहाँ पे शॉर्टकट अलग है, कंट्रोल शिफ्ट प्लस एन है। तो यहाँ पे अगर आप private browsing पे जाओगे तो अब आप देख सकते हो कि इसके क्या-क्या प्रॉफिट है। यहाँ पे आपको लिखा हुआ Chrome would not save the following information, your browsing history ये सेव नहीं करेगा, कुकीज एंड साइट डेटा को सेव नहीं करेगा, इन्फॉर्मेशन इंटर्ड इन्फॉर्म अगर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन इंटर करते हो तो यहाँ पे सेव नहीं होगा। और यहाँ पे आपको ब्लॉक थर्ड पार्टी कुकीज भी अगर या ऑप्शन अगर आप ऑन करके रखे हो, जैसे कि यहाँ पे ऑन है तो ये कुछ भी थर्ड पार्टी कुकीज़ को भी ब्लॉक कर देगा। तो ये बहुत ही अच्छा फीचर है private browsing, भले ही आप किसी भी ब्राउज़र को यूज कर रहे हो। अब दोस्तों इसके बाद मैं आपको कुछ ऑप्शन और बता देता हूँ इस पे क्रोम पे कि और क्या-क्या ऑप्शन ये इस पे भी आपको सेम चीज़ें फॉलो करने हैं। इस पे भी अगर आप आईडी पासवर्ड किसी भी बैंकिंग साइट का आईडी पासवर्ड डाल रहे हो तो आपको ऑन स्क्रीन कीबोर्ड का ही यूज करना है। अब इसमें एक चीज़ और मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों, यहाँ पे अगर आप जाओगे, अगर आप सेटिंग पे जाते हो तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा लेफ्ट हैंड साइड। दोस्तों जैसे आप सेटिंग पे जाते हो तो यहाँ पे आपको ऑटो फिल का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे एक पासवर्ड का ऑप्शन रहता है। दोस्तों कई बार क्या होता है, ये पासवर्ड ऑप्शन ऑन रहता है, मेरे ब्राउज़र पे तो ये ऑफ है। अगर आप इसको ऑन कर देते हो तो ये ऑटोमेटिकली आपका ब्राउज़र पूछने लगता है, कोई भी आईडी पासवर्ड ये सेव कर लेता है। तो आपको इसको भी हमेशा ऑफ करके ही रखना है। और अगर आपके कंप्यूटर में पहले से आईडी पासवर्ड सेव हैं तो आपको सिंपली यहाँ पे थ्री डॉट पर क्लिक करना है और आपको रिमूव कर देना है। और दोस्तों आपको सिर्फ इतनी ही चीज़ें फॉलो करनी है और अगर आप सिर्फ इतनी चीज़ें ही फॉलो करेंगे तो आप अपने बैंकिंग को, अपने सारे एक्टिविटीज़ को सिक्योर रख सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। सो फ्रेंड्स आई होप आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, अपने दोस्तों से शेयर करें। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके जरूर पूछें। एक नई वीडियो के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए good bye, all the best.